देश के केंद्र में महाराष्ट्र की सियासत इस वक्त चर्चा का विषय बनी हुई है। मालूम हो कि शिवसेना में टूट के बाद अब एनसीपी भी दो गुटों में बढ़ चुकी है। वरिष्ठ नेता अजीत पवार के बगावत कर देने के बाद, एनडीए में शामिल हो जाने के बाद अब राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के प्रमुख शरद पवार डंके की चोट पर कई बड़े ऐलान कर रहे हैं। तिरासी साल की उम्र में शरद पवार अपने राजनीतिक जीवन की सबसे मुश्किल लड़ाई लड़ रहे हैं। जिस पार्टी को उन्होंने 24 साल में बड़ा किया, आज उसी पर कब्जे के लिए उन्हें संघर्ष करना पड़ रहा है। जी हां, कभी उनके खास रहे भतीजे अजीत पवार जो बगावत कर बैठे हैं, पार्टी के कई दिग्गज नेता उनका साथ छोड़ चुके हैं। अजीत पवार ने तो उनकी उम्र पर भी सवाल खड़ा किया और उन्हें रिटायरमेंट की सलाह भी दे डाली। अजीत पवार शिंदे सरकार में शामिल हो जाने के बाद उप मुख्यमंत्री बन चुके हैं। ऐसे में देखा जाए तो अब वरिष्ठ नेता शरद पवार कई बड़े खुलासे भी कर रहे हैं। दरअसल आपको बता दें कि अजीत पवार के बगावत कर देने के बाद शरद पवार को लेकर भी अटकलें तेज हो चुकी हैं। जिस तरह से वह एनडीए में शामिल हुए हैं, उनके एनडीए में शामिल हो जाने के बाद शरद पवार को लेकर भी कयासों का दौर शुरू हो गया। क्या वह भी एनडीए की तरफ रुख करेंगे? क्या बीजेपी से वह जुड़ते हुए देखे जाएंगे? क्योंकि दावे तो ये तक किए गए कि कहीं ना कहीं शरद पवार यहाँ पर एक बेहद बड़ा मास्टर प्लान तैयार किए हुए हैं। दरअसल आपको बता दें कि अब शरद पवार ने अपनी बात रखी कि बयासी की उम्र में भी काम करने के लिए वह तैयार हैं। उन्होंने बताया कि बीजेपी के साथ सरकार में शामिल होने के लिए तीन बार बात हुई, लेकिन वह आगे नहीं बढ़ सके। उनका कहना रहा कि वह भी अभी बूढ़े नहीं हुए हैं। अटल बिहारी का मशहूर जुमला ना टायर्ड हूं ना रिटायर्ड हूं, ना थका हूं ना रिटायर्ड हूं दोहराया। उनका कहना रहा कि जब तक पार्टी कार्यकर्ता उनसे कहते रहेंगे तब तक वे काम कर सकते हैं। अजीत पवार ने 5 जुलाई को मुंबई के बांद्रा में पार्टी नेताओं के साथ शक्ति प्रदर्शन किया और उस बैठक में एनसीपी के तिरपन में से बत्तीस विधायक शामिल हुए और उस वक्त उन्होंने चाचा शरद पवार को रिटायरमेंट की सलाह भी दे डाली। वहीं दूसरी ही तरफ देखा जाए तो शरद पवार ने यहां पर अपनी बात रखी। उनका कहना साफ तौर पर रहा कि मुझे रिटायरमेंट के लिए कहने वाले वे कौन हैं, मैं अभी भी काम कर सकता हूं। शरद पवार ने खुलासा किया कि बीजेपी के नेतृत्व में सरकार में शामिल होने के लिए उनकी पार्टी से बात हुई। दो हज़ार चौदह, दो हज़ार सत्रह और दो हज़ार उन्नीस में बीजेपी के साथ गठबंधन की बात हुई थी, लेकिन अलग विचारधारा होने के चलते हम आगे नहीं बढ़ सके। अब देखा जाए तो यहाँ पर शरद पवार ने ये खुलासे कर दिए हैं, लेकिन अब यहाँ पर इस बात का देखना दिलचस्प होगा क्या वाकई में बीजेपी एक बार फिर से यहाँ पर प्रस्ताव देती हुई नजर आएगी शरद पवार को यहाँ पर क्या वाकई में एनसीपी और BJP का गठबंधन देखने को मिलेगा? क्योंकि देखा जाए तो राहुल गांधी बड़ी वजह बताई गई है इस बगावत के। कहा गया है कि अजीत पवार को यहाँ पर परेशानी थी राहुल गांधी के साथ शरद पवार की नजदीकियों से। ऐसे में देखा जाए तो क्या अब यहाँ पर एनसीपी को बचाने के लिए शरद पवार वाकई में BJP से गठबंधन करना चाहेंगे या फिर नहीं? क्या वाकई में एक बार फिर से BJP उन्हें प्रस्ताव देगी या फिर नहीं? लोकसभा चुनाव काफी नजदीक है और 2024 में ये चुनाव होने जा रहे हैं। क्या लोकसभा चुनाव से पहले एक सियासी उलटफेर देखने को मिलेगा महाराष्ट्र की सियासत में? क्योंकि 2024 में महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव भी होने जा रहे हैं। इस खास रिपोर्ट में इतना ही। बाकी तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS।